हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे इस हैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक कंप्लीट स्क्वायर शेप बना रही है, कुछ इस तरह की शेप इनकी हथेली की जो यहाँ पर इंडिकेट करती है काफी हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और इनकी जो फिंगर्स हैं बिल्कुल स्ट्रेट हैं और काफी अच्छी लेंथ में नजर आ रही हैं। आप देख सकते हैं फिंगर्स के बीच में कुछ गैप्स नजर आ रहे हैं जिनकी वजह से थोड़ी इंडिपेंडेंट और जिद्दी नेचर रहने के चांसेस रहेंगे। और यह जो गैप्स हैं जो नॉर्मल फिंगर्स को रखने में आपको नजर आ रहे होंगे, इनकी मैं बात कर रहा हूं। और फिंगर्स के ऊपर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएँ भी मौजूद हैं। क्लोजअप में आप देख सकते हैं जो यहाँ पर सीधी रेखाएँ आपको नजर आ रही होंगी कुछ इस तरह की। इस तरह की रेखाएँ होना फिंगर्स के ऊपर काफी अच्छा माना जाता है। यह व्यक्ति के स्वभाव को इंडिकेट करती हैं, जिनकी भी हथेली पर, जिनकी फिंगर्स के ऊपर इस तरह की सीधी रेखाएँ हों, ऐसे व्यक्ति की नेचर बहुत अच्छी होती है, काफी फ्रेंडली नेचर के होते हैं। और अगर इनकी फिंगर्स की लेंथ को यहाँ पर चेक किया जाए तो आप देख सकते हैं इनकी बृहस्पति फिंगर और सूर्य फिंगर में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, दोनों की लेंथ जो है लगभग एक समान है, जिसकी वजह से काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज और काफी अच्छी क्रिएटिविटी इनके भीतर रहने वाली है। और अगर देखा जाए इनकी शनि फिंगर को, शनि फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है, जिस वजह से ये काफी हार्ड वर्किंग रहेंगे और अपनी मेहनत के बलबूते पर काफी कुछ अचीव करने की क्षमता इनके अंदर रहेगी। और बृहस्पति फिंगर थिक नजर आ रही है, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो बेस फैलेंजेस हैं इनकी फिंगर्स के काफी थिक हैं, जो अच्छी एनर्जी और स्टैमिना को शो कर रहे हैं। और इवन इनकी मरकरी फिंगर की लेंथ भी यहाँ पर काफी अच्छी दिखाई दे रही है। मरकरी फिंगर यहाँ पर अच्छी लेंथ में है और सूर्य फिंगर के फर्स्ट फैलेंज तक पहुँच रही है, हल्का सा ही यहाँ पर नीचे रह रही है। और अच्छी लेंथ में होने की वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स इनके काफी स्ट्रांग रहेंगे, लेकिन थोड़ी सी लो सेट हो रही है इनकी मरकरी फिंगर। आप देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ी सी लो सेट होती हुई, जिस वजह से थोड़ी शाई नेचर रहने के चांसेस भी रहेंगे। अदरवाइज फिंगर यहाँ पर काफी पॉजिटिव रिजल्ट देने वाली नजर आ रही हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को और इनकी रेखाओं को। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है।
जिसमें आप देख सकते हैं इनकी कोई भी फिंगर ज़्यादा लो सेट नहीं है, सिर्फ थोड़ी सी फिंगर इनकी जो मरकरी है वो लो सेट हो रही है, बाकी फिंगर्स और बाकी माउंट्स को यहाँ पर काफ़ी अच्छी स्पेस मिलती हुई दिखाई दे रही है। और जो इनका बृहस्पति यानी कि गुरु माउंट है वो काफ़ी उभरा हुआ है, जो काफ़ी अच्छा चिन्ह है ऐसे व्यक्ति के लिए जिनके भी हाथ में इस तरह से काफ़ी अच्छी लेंथ में बृहस्पति फिंगर हो और एक उभरा हुआ बृहस्पति माउंट हो, ऐसे व्यक्ति को लगभग लाइफ में हर तरह के सुख मिलते हैं, क्योंकि बृहस्पति ही धन के कारका हैं, नॉलेज के कारका हैं। तो यहाँ पर बृहस्पति माउंट का प्रोमिनेंट होना इनके लिए काफी शुभ रहने वाला है। और आप देख सकते हैं एक हल्की आड़ी रेखा भी इस माउंट के ऊपर नजर आ रही है। क्लोजअप में आपको दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर इस तरह की रेखा का होना व्यक्ति को सिंपैथेटिक बनाता है। कुछ इस तरह की यह रेखा अगर यह कंप्लीट लाइन हो तो कुछ इस तरह से अगर एक रेखा ये बन जाती है इस तरह से जो अर्ध चंद्रमा की शेप है तो इस शेप को कहा जाता है गुरुवल्या। लेकिन यहाँ पर गुरुवल्या तो कंप्लीट अभी नहीं बन रहा, लेकिन संभावना है कि यह रेखा आगे डेवलप होकर एक गुरुवल्या बन सकती है ओल्ड एज तक पहुंचते पहुंचते, क्योंकि जिनके भी हाथ पर इस तरह का गुरुवल्या बनता हो ऐसे व्यक्ति बहुत नॉलेजेबल होते हैं और बहुत मान सम्मान सोसाइटी में पाते हैं। ओवरऑल इनका बृहस्पति माउंट प्रोमिनेंट है। बृहस्पति माउंट पर ऊपर की तरफ आने वाली बारीक लाइंस नजर आ रही हैं, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही लाइट सी एक रेखा इनकी माइंड लाइन से निकलकर ऊपर की तरफ बढ़ रही है। इस तरह की रेखाओं को प्रोग्रेस लाइंस कहा जाता है। तो काफी अच्छी प्रोग्रेस की संभावना इनके बृहस्पति माउंट से यहाँ पर दिखाई दे रही है। और आगे देखते हैं इनके शनि माउंट को। अगर हम कंपेयर करते हैं गुरु माउंट के साथ तो थोड़ा सा दबा हुआ यह माउंट नजर आ रहा है, लेकिन अगर कंप्लीटली देखा जाए तो यह माउंट फ्लैट है, अंदर की तरफ नहीं दब रहा, फ्लैट सैटर्न माउंट है। और शनि रेखा यहाँ पर थोड़ी सी ओवरलैप भी हो रही है, जिस वजह से लाइफ में मेहनत रहेगी, काफी हार्ड वर्क भी इन्हें करना पड़ेगा। यह जो एरिया है यह सैटर्न का एरिया है और आप देख सकते हैं इनकी शनि रेखा को आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर शनि रेखा चंद्र एरिया से चलती हुई दिखाई दे रही है और एक और रेखा जो यहाँ पर इस रेखा के प्रभाव को बढ़ा रही है, आपको दिखाना चाहूंगा ड्रॉ कर कर। यह जो रेखा है यहाँ पर ऊपर की तरफ चलने वाली, यह इनकी भाग्य रेखा है, मेन भाग्य रेखा जिसको हम कह सकते हैं, जो ऊपर तक पहुंच रही है शनि माउंट तक, और यह कुछ इस तरह से ओवरलैपिंग के साथ ऊपर की तरफ चल रही है। और एक असिस्टेंट सैटर्न लाइन भी यहाँ पर मौजूद है जो यहाँ पर एक कंप्लीट रेखा के रूप में नजर नहीं आ रही। यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी सारी ओवरलैपिंग्स आपको नजर आएंगी, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइन ओवरलैप हो रही है जहाँ पर मेरा माउस का कर्सर है, और ऐसी ही ओवरलैपिंग इस एरो की तरफ आप देख सकते हैं, और एक ओवरलैपिंग यहाँ पर। इस तरह की ओवरलैपिंग्स इंडिकेट करती हैं हर्डल्स को, और लाइफ में चेंजेस को। तो यहाँ पर इनकी लाइफ में काफ़ी सारे अप्स एंड डाउन्स रह सकते हैं। फाइनेंशियली अप्स एंड डाउन्स आने की संभावना रहती है जब भाग्य रेखा जो है इसमें कुछ इस तरह के जो चेंजेस नज़र आए। तो यहाँ पर शनि माउंट भी फ्लैट है, जिस वजह से थोड़ी सी मेहनत इनकी लाइफ में ज़्यादा रह सकती है और एक स्ट्रेट और सीधी शनि रेखा का अभाव मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है। आप देख सकते हैं आगे इनके सूर्य माउंट को। सूर्य माउंट यहाँ पर शनि माउंट की ही तरह बिल्कुल फ्लैट पोजीशन में ही नज़र आ रहा है, बहुत ज़्यादा उभरा हुआ नहीं है, लेकिन एक अच्छी सूर्य रेखा यहाँ पर मौजूद है। बेशक बहुत लंबी सूर्य रेखा यहाँ पर नहीं है, कुछ इस तरह की सूर्य रेखा यहाँ पर जो आपको यहाँ पर ऐसी नज़र आ रही होगी। लेकिन एक सूर्य रेखा का होना यह एक अच्छी चीज़ है, क्योंकि जिनके भी हाथ पर यहाँ इस सूर्य माउंट के ऊपर एक ही सूर्य रेखा स्ट्रेट हो, ऐसे व्यक्ति को समाज में काफ़ी सम्मान मिलता है, काफ़ी अच्छी रिकॉग्निशन मिलती है और ख़ास तौर पर ओल्ड एज में चलकर ऐसे व्यक्ति की पहचान जो है सोसाइटी में काफ़ी ज़्यादा बन जाती है। तो इस चीज़ की संभावना यहाँ पर सूर्य माउंट से नज़र आ रही है, काफ़ी अच्छी रिकॉग्निशन की संभावना और इवन इनकी जो सूर्य फिंगर है उसकी लंबाई भी काफ़ी अच्छी है, जिसकी वजह से थोड़ी रिस्क टेकिंग टाइप की पर्सनैलिटी रहने के चांसेस भी रहेंगे इनके। आप आगे बात करते हैं मरकरी की। मरकरी यानी बुध माउंट, यहाँ पर आप देख सकते हैं बुध माउंट थोड़ा सा लो सेट हो रहा है, जो इनिशियली इन्हें थोड़ी सी शाई नेचर दे सकता है। अदरवाइज़ इस माउंट के ऊपर अगर देखा जाए तो कोई भी नेगेटिव चिन्ह नहीं है, यह उभरा हुआ माउंट है और यहाँ से चलने वाली बुध रेखा एक छोटे साइज़ की नज़र आ रही है, जो व्यक्ति को एनहेंस्ड बिज़नेस एक्यूमेन देती है। ऐसे व्यक्ति के भीतर कैलकुलेशन करने की काफ़ी अच्छी क्षमता रहती है, बिज़नेस से संबंधित डिसीजंस लेने की, इन्वेस्टमेंट से संबंधित डिसीजंस लेने की क्षमता ऐसे व्यक्ति काफ़ी अच्छी रहती है जिनके हाथ पर मरकरी लाइन मौजूद हो। तो यहाँ पर मरकरी लाइन का होना इनके लिए एक बेनिफिट पॉइंट रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी मेजर लाइंस को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ हार्ट कुछ इस तरह से इनकी हार्ट की लाइन बृहस्पति माउंट तक पहुँचती हुई और यहाँ पर आकर वी सिंबल क्रिएट करती हुई रेखा। इस रेखा को, इस तरह की शेप को विष्णु चिन्ह कहा जाता है और जिनके भी हाथ पर ऐसा चिन्ह बनता है ऐसे व्यक्ति काफी भाग्यशाली होते हैं, काफी अच्छी प्रोग्रेस अपनी लाइफ में पाते हैं। लेकिन जिनके भी हाथ पर यह चिन्ह होता है उन्हें मैं हमेशा यही सुजेस्ट करता हूँ कि कभी भी किसी गलत तरीके से पैसा कमाने की कोशिश लाइफ में ना करें, क्योंकि अगर ऐसा करते हैं तो लाइफ में नुकसान होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो अच्छे रास्ते पर चलते हुए धन को अर्जित करें तो लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस इनको देखने को मिलती है, जिनके भी हाथ पर यह चिन्ह होता है। उसके साथ साथ जो हार्ट लाइन है इसका इस माउंट तक पहुँच जाना, यह जो लाइन आगे बढ़ रही है और कंप्लीटली यह जो एरिया है यह बृहस्पति माउंट का है और यहाँ तक इस लाइन का पहुँचना इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति काफ़ी लॉयल नेचर के होते हैं, काफ़ी स्पिरिचुअल होते हैं और स्पिरिचुअल भी दिल से होते हैं और दिखावे वाली स्पिरिचुअलिटी इन्हें पसंद नहीं होती। और इस तरह की रेखा का यहाँ तक पहुँचना इंसान को ऑनेस्ट एंड लॉयल बनाता है। तो यह एक अच्छा चिन्ह है इनके हाथ में जो इन्हें लॉयल्टी देगा। और उसके बाद अगर देखा जाए तो कुछ हल्की रेखाएँ नीचे की तरफ़ चलने वाली यहाँ पर मौजूद हैं, बहुत ज़्यादा नहीं है। तो कुछ माइनर सेटबैक्स लाइफ में, इमोशनल सेटबैक्स भी रहेंगे। और ओवरऑल यहाँ पर आकर इस लाइन का थोड़ा सा डबल होना इनकी हार्ट की हेल्थ के लिए यहाँ पर अच्छा चिन्ह नहीं है, क्योंकि ओल्ड एज में चलकर यह रेखा थोड़ी सी ब्रोकन हो रही है, कुछ ओवरलैपिंग्स और कुछ ब्रांचेस इस रेखा से बन रही हैं, तो यह 60 के आसपास की एज में चलकर इन्हें थोड़ी सी दिक्कतें हार्ट से संबंधित दे सकती हैं। आगे बात करते हैं माइंड लाइन की। अब देख सकते हैं माइंड लाइन में यहाँ पर शिफ्ट नजर आ रहा है, कुछ इस तरह का शिफ्ट जो यहाँ पर इंडिकेट करता है कि मिडल एज में चलकर लगभग थर्टीज के आसपास की एज में, तीस से बाद की एज में, तीस से छत्तीस की एज के बीच में यहाँ पर एक चेंज इनके लाइफस्टाइल में आ सकता है, क्योंकि यह जो शिफ्ट है यह ऊपर की तरफ है और जब भी माइंड की लाइन नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ती है और आगे कंटिन्यू होती है तो इस तरह के शिफ्ट को हम कह सकते हैं कि ऐसा व्यक्ति काफी स्ट्रांग होकर लाइफ में आगे बढ़ेगा और जो इंट्रोवर्ट टाइप की पर्सनालिटी उससे पहले की एज में रही होगी उससे ऐसा व्यक्ति बाहर आ जाता है और लाइफ में काफी सक्सेस पाता है। तो चेंजेस लाइफ में जब भी आते हैं तो कुछ ना कुछ दिक्कतें भी आती हैं। तो यहाँ पर थर्टीज की एज के बाद कुछ मानसिक तनाव, कुछ ऐसी परेशानियाँ इनको हो सकती हैं जिसके बाद ये काफी स्ट्रांग होकर लाइफ में आगे बढ़ सकते हैं। ओवरऑल माइंड इनका शार्प रहेगा और काफी अच्छे यहाँ पर जो माइंड की सिचुएशन नजर आ रही है, लेकिन एक सर्टन एज में थर्टी प्लस की एज में यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कतें, यहाँ पर यह ओवरलैपिंग है, इनको सहन करनी पड़ सकती हैं। और आगे आप देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को, लाइफ की लाइन यहाँ पर बाहर की तरफ चलती हुई नजर आ रही है जो घर से दूर सेटल होने के चांसेस को दर्शाती है। अब देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ कुछ इस तरह से आगे बढ़ती हुई और यहाँ तक पहुँचती हुई। और जब भी लाइफ की लाइन बाहर की तरफ निकले तो यह इस बात की इंडिकेशन भी देती है कि ऐसा व्यक्ति अपनी बर्थ प्लेस से दूर किसी दूसरी स्टेट में जाकर या किसी दूसरे कंट्री में जाकर भी परमानेंटली सेटल हो सकता है। तो इस तरह की संभावना रहेगी इनके केस में। अगर हम चंद्र एरिया को देखते हैं तो चंद्र एरिया पर यहाँ पर कुछ इस तरह की आड़ी रेखाएँ होना और चंद्र एरिया से ऊपर की तरफ इस इस तरह की रेखाओं का बढ़ना भी ट्रैवलिंग को इंडिकेट करता है। काफी ट्रैवलिंग इनकी लाइफ में रहेगी, थोड़ी एंग्जाइटी और थोड़ा तनाव भी लाइफ में रह सकता है क्योंकि ऐसी आड़ी रेखाएँ चंद्र माउंट के ऊपर व्यक्ति को थोड़ा तनाव भी देती हैं।
और आप देख सकते हैं इनका शुक्र माउंट प्रोमिनेंट नजर आ रहा है, कोई ज्यादा प्रॉब्लमेटिक लाइंस इसके ऊपर नहीं है, कुछ हल्की वरी लाइंस हैं जो कि नॉर्मल हैं, कुछ माइनर वरीज यहाँ पर फैमिली की तरफ से रह सकते हैं। अदरवाइज उभरा हुआ शुक्र माउंट व्यक्ति को हर तरह की सुख सुविधाएं प्रोवाइड करता है। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।